Hello everyone, welcome back to my YouTube channel आज हम लोग बात करने वाले हैं CSIR UGC NET exam के बारे में और हम लोग इसके syllabus के बारे में जानेंगे कि Life Science में हम लोग क्या-क्या units पढ़ते हैं, कितनी units होती हैं और इन units में से आपको especially किन पर focus करना ज़ादा जरूरी है मतलब not unique but the topics ठीक है तो दिखिए CSIR NET exam पहली बात तो आपको पता होता है कि दो बार होता है साल में एक बार होता है June में, एक बार होता है December में साल में दो बार इसका paper हुआ करता है Last two years में थोड़ा सा गड़बर हो रहा है क्योंकि COVID की वज़े से चीज़े काफी अलग-अलग है फिलाल हम बात करने लाइफ साइंस एक्जाम की लाइफ साइंस के एक्जाम में आपकी 13 यूनिट्स है फर्स्ट यूनिट है molecules and their interaction relevant to biology जिसको हम in short कहते हैं biochemistry जिसको मैं बोलते हूँ यह है हमारी biochemistry unit दूसरी है cellular organization या हम कह सकते हैं यह हमारी है cell biology unit ठीक है तीसरी unit की बात करते है fundamental processes जो की है molecular biology चौती unit की हम बात करते हैं यह हमारी cell signaling and communication इसमें signaling और immunology आती है तो signaling and immunology यहाँ पर आती है फिफ्थ unit है आपकी developmental biology 6 unit है plant physiology, 7th है animal physiology 4th, 8th unit है inheritance biology या फिर हम इसे कह सकते है genetics diversity of life form जिसमें आपकी classification animal kingdom, plant kingdom और microbiology के आते हैं पूरे part फिर आती है आपकी ecology फिर आती है आपकी evolution और आती है आपकी applied biology and methods इन दोनों को हम अलग नहीं रेख सकती एक ही चीज़ है एक ही चीज़ को हम focus करते हैं ठीक है शुरू करते हैं हम लोग एक एक unit से देखें अगर हम सबसे important बात करें कि कौन सी वाली unit आपके लिए जादा जरूरी है कौन सी कम जरूरी है कितनी जरूरी है कितनी नहीं जरूरी है तो भाई ये समझे कि लगभग सभी units का जो weightage होता है वो equal होता है almost यानि कि हर एक unit का जो score है वो ऐसा मानके चलेए 25 से लेके 35 के बीच में marks ज्यादा तर रहते हैं इससे कम भी हो सकते है ज्यादा भी हो सकते है अगर माली जे इस unit में कम है तो किसी और unit में ज्यादा होंगे इस molecules and their interaction relevant to biology का syllabus आपके सामने है जिसमें A से लेके J तक के units है parts है इन में से मैं अगर आपको recommend करूँगी कि आप इनको recommend करिये इसको जरूर से पढ़िएगा So I will recommend some of the things like composition structure and function of biomolecules इसमें अगर हम देखे तो proteins के और amino acids के आपके लिए बहुत important है Nucleic acid आपके लिए बहुत important हो जाता है यह तो आपके लिए ज्यादा important है इसके लग आपके lipids से भी आते है बढ़ वह प्लास्मा membrane के साथ जादा है Stabilizing interaction इसी के साथ merge होके आता है जानना जरूरी है छोटा सा topic है अराम से कर सकता है इसके बाद जो आपके लिए जरूरी है क्लाइक कॉलिसिस, oxidative phosphorylation, ETC यह आपके लिए बहुत important हो जाती है principle of catalysis, enzyme, enzyme kinetics, enzyme regulation, mechanism of enzyme catalysis, isozyn फिर आज आती है आपके important यह यानि confirmation of protein जिसमें रामचंदरन plot आपके लिए बहुत important है बाकी चीजे भी है और आते है confirmation of nucleic acid जिसमें ABZ specially आपको यह धिहान में रखने है TRNA, microRNA भी है stability of protein and nucleic acid हमारे लिए क्या-क्या topics important हो गया topic हमारे लिए B important हो गया है अगर हम देखे तो B हमारे लिए important हो गया C part हमारे लिए important हो गया E part हमारे लिए important है F है, G है, H और I इतनी चीजें हमारे लिए A से, इसमें मैं skip करने को कह सकते हो, ठीक है, इसको skip कर सकते हैं इसको भी एक बार को skip कर सकते हैं skip मतलब पूरा skip ना करें, थोड़ा बहुत पढ़ ले Metabolism of carbohydrate, सिर्फ अगर आप करें तो वह भी ठीक रहेगा यह आपके unit में पढ़ने वाली चीज़े हैं जहांसे question seriously काफी पूछे जाते हैं अब हम बात करते हैं हमारी cell biology के unit की यह हमारी cell biology है, ठीक है Cell biology में देखिए, क्या है, membrane structure इसका आपका सारा ही important है, structure and function यानी structure क्या है, lipid bilayer, membrane diffusion, osmosis, ion channel, active transport, membrane pump, sorting, regulation सब important है, so this is all important दूसरी बात आती है structural organization, structural organization की अगर हम बात करेंगे तो मैं आपसे कहूंगी कि आप पढ़ लीजेगा structure and function of cytoskeleton और उसका role motility में क्या है, यह सबसे important है, बाकी चीज़े हैं ठीक है पढ़ सकते हैं, बहुत अच्छी बात है, otherwise यह तो आप ज़रूर पढ़ लीए फिर आते है, organization of genes and chromosome operon यहां पर भी आता है, unit 3 में भी आता है, important है इसके अलावा बात करते हैं, यहां पर heterocromatin, uchromatin, transposome structure of chromatin chromosome ठीक है, आते हैं, question कुछ-कुछ आते हैं, not exactly कि बहुत जादा आते हूं यह आपके लिए बहुत important है, cell division and cell cycle complete इसका regulation भी आएगा, mitosis, meiosis से, सब कुछ आते हैं फिर आते है, microbial physiology, आज की rate में इससे questions बनने शुरू हो गए हैं, यहांसे questions आते हैं तो यह भी आपके लिए बनता है, यानि जो जो पार्ट में हाइलाइट के है, वो आप unit 2 में जरूर पढ़िएगा पाकी चीज़ें आप पढ़ रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, खराब नहीं है यह मत सुचिया कि हमने इतना पढ़ लिया तो यह खराब हो गया अब हम आते हैं fundamental processes पर यानि की unit number 3 जो कि हमारा molecular biology है यह आपका पूरा-पूरा मतलब यह सबसे चोटी unit मुझे लगती है, इसमें आप पूरा पढ़े तो बहतर है जैसे कि replication repair combination में पूरा ही आता है, RNA synthesis से आता ही आता है, अगर आप बात करते हैं अगली भी तो आपका protein synthesis भी important है, control भी इसके तो आप 4 पार्ट कर लें बहतर रहेगा आपके लिए आगे बढ़ते हम लोग आते हैं, cell communication and signaling पे, तो cell communication and signaling में हम लोग पहले part A की बात कर लेते हैं, so part A की बात करते हैं, host parasite interaction, host parasite interaction और इस वाले part में से बहुत जादा questions नहीं आते हैं, आप skip कर सकते हैं एक बात को, signaling आपके लिए important है, GPCR complete बहुत important आ जाती है, इसके अलागा आप इसके अलावा जो आपका developmental biology के जो pathway है, वो भी important है, तो यहाँ पर आप signaling complete कर लें, इसके अलावा बात करते हैं, यह regulation of hematopoiesis, ठीक है, general principle of cell communication, okay, now I will suggest cell addition and rules of different addition molecule, you should not skip, gap junction, extracellular matrix, you should not skip, integration, ठीक है, integrin इसी का part में आ जाता है, cancer आप कर सकते हैं, पूरा cell cycle के साथ, association के साथ, पूरा आ जाएगा, cancer and apoptosis दोनों चीज़े, फिर हम आते हैं किस पे, फिर हम आगे immunology पे, immunology में क्या important रहते हैं, immunology में वैसा तो सभी कुछ ही important हो सभी है, लेकिन adaptive immunity आप कर लिजे, cells and molecules involved in innate and adaptive immunity, antigen किसे कहते हैं, यह सारा ही important ह पूरा, B and T cell के epitope क्या होते हैं, generation of antibody diversity यह नहीं है, monoclonal antibody कर ले, antibody engineering, antigen antibody interaction देख लिजे, MHC molecule देख लिजे, antigen processing presentation, activation and differentiation देख लिए, right, B and T cell के receptors, humoral and cell mediated, basically सभी हो गया, almost, तो यह आप भी complete कर ले, यहां से सबसे अधा questions पूछे जाते हैं, पूरी unit से, मतलब दो पार्ट है आ और immunity, ठीके, इसके अलावा आपका बस चाता है क्या, जो addition molecules है, बाकी first part, आप skip कर सकते हो, अब बात करते हैं, developmental biology, यह subject हला कि मेरा बहुत specialized नहीं है, but I can suggest थोड़ा बहुत जितना मुझे आता है, जैसे कि आज कल, जो questions का trend चल रहा है, उस trend की बात करते हैं, तो basic concept में आपके यह सभी से questions तो पूछी लेते हैं, right, सभी चीज़े, competence, determination, differentiation, morphogenetic, gradient, self-fit, यानि basic concepts आपके लिए important हैं, ऐसे questions आते हैं, gametogenesis, fertilization, early development की बात करें तो, unit बड़ी ज़रूर है, लेकिन questions में यह बहुत scoring unit है, important है यह भी part, important में आपका यह भी आ जाता है, पहले आपका अक्सर drosophila से बहुत questions पूछे जाते हैं, आज की rate में जादातर जो चीज़े हैं, जैसे, islands induction है, limb development है, regeneration vertebrates है, यह बहुत जादा important हो गया, हला कि यह तो पहले से था, drosophila के अंदर excess and pattern formation, C. elegans के अंदर vulva formation, यह तो था ही, right, इतनी चीज़ें आप बहुत importantly कर ले, morphogenesis and organogenesis यहां से भी पार्ट है, important सभी कुछ है, जितना आप कर सकते हैं, उतना कर सकते हैं, बहुत बड़ी unit है, फिर आपने system physiology, plant की, plant की बात करते है, photosynthesis ठीक है, हो जाएगा, respiration, photorespiration क्योंकि common है, आपका यहां पर भी आता है, और unit number 1 में भी आता है, तो दो चीज़ों में है, ठीक है, कर सकते नाइट्रोजन मेटापॉलिस्म कर लिजे, plant hormones और sensory photobiology, यह 4 topics होगे, इस पेच पे, आगे बढ़ते हैं, हम लोग, चारो topics ही important है, वहाँ पे, तो अगर हम बात करेंगे, यहां पर आपकी solute transport, photo assimilate, translocation की, तो इसमें अक्सर पूछ लेते हैं, जो आपका translocation होता है, किस प् आपके उपर है, यहां पर कि आप कितना उसमें means invest कर सकते हैं, time, फिर हम आते है, animal physiology, animal physiology बहुत बहुत दा time-taking है, but I will suggest blood circulation, cardiovascular system, respiratory, respiratory के कुछ जो numerical type के questions होते हैं, वो होगे, इसके इलावा आप excretory system कर ले, इसके इलावा आपका endocrine and reproduction वाला portion कर ले, so I will suggest 1, 2, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7 8, 9, 10 में से मैं आप से कहते हूँ कि 5 unit, 5 part तो आप at least इसके कर सकते हैं, आगे अगे अगर हम बढ़ते हैं, तो inheritance याने के हम आजाते हैं, genetics पे, okay, genetics का पहला portion आता है, that is Mendelian principle, Mendelian principle से questions बहुत जादा detail में नहीं आते है, but yes, statement wise question आ जाते है, multiple allele, pseudo allele, complementation, बहुत important है, concept of genes is very important, extension of Mendelian principles is very important, सारे आते है, gene mapping बहुत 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 जादा important है, extra chromosomal inheritance ठीक है आता है, but बहुत जादा नहीं, microbial genetics important हो जाता है, pedigree आता ही आता है, lot score भी आजकल पूछने लगते हैं, lot score भी important हो आपके लिए, इसके अलावा गर हम बात करते हैं, अभी recently polygenic inheritance के भी questions बन रहे थ सिंपल से होते हैं, आता ही है, recombination यहां भी आता है, unit number 3 में भी आता है, तो इसलिए अब के लिए important बन जाता है, जो भी चीज़ कोलाप्स कर रहे हैं, वो obviously important हो जाती है, दो unit में आ रहे हैं, तो उससे आने के chances भी जाता है, diversity of life form के बात करेंगे, तो principles and methods of taxonomy में, ठीक है, biological n communication and hierarchy, texa, थीक है, यह सब चीज़ें आ जाती है, और radiation के adaptive comparative anatomic equations आते हैं, यह आपके लिए important होता है, natural history of Indian subcontinent, यहां से question बन जाते हैं, पूछे जाते हैं, और conservation concern के लिए जो organism हैं, यहां से question आते हैं, यहां से question बन जाते हैं, सिर्शन बन जाते हैं, और conservation concerns के लिए जो organism हैं, य आगे बनते हम ecology पे, एकोलजी में बिलकुल भी study means खुद नहीं करती हूँ तो ecology को में suggest करने में भी मुझे थोड़ा सा doubt है कि मैं सही जा रही हूँ या नहीं क्योंकि मैं कुद इसको deal नहीं करती हूँ But anyways I will just say कि अगर मुझे जितना मुझे knowledge है उसके साफ से habitat and niche is very important क्योंकि क्या होता है कि यहां पर हम confused हो जाते हैं So questions important है, resource partitioning, character display, realized or fundamental niche, niche-virt overlap यह सब आपसे question ना कई बार confusion create करते हैं, important है Population ecology is very important I know, species का interaction is also very important इसके अलावा बात करते हैं तो ecological succession is also important इसके अलावा बात करेंगे तो मेरे साफ से में इतने को क्योंकि मुझे बहुत जादा नहीं है analysis के बारे में But I will suggest कि इतने portion अगर मुझे करने पड़े तो मैं इतने portion तो करके जाओंगे So मेरे लिए यह important है Applied की बात करेंगे तो यहां पर biodiversity यहां भी है Biodiversity आपका unit number 9 में भी है तो obviously important है ही Conservation biology यहां पर भी है वहां पर भी है तो important है ही फिर हम आते evolution पर evolution की अगर हम बात करेंगे तो पहला part आजाता है आपका Emergence of evolutionary thoughts So lamarism, darwinism से actually questions नहीं आते हैं कई बार कई बार इन से opposite questions आ जाते हैं Anti-limar किया इनको जो इसने favor नहीं किया तो बताओ तो अगर आपको यह पता है फिर दूसरों के अगर आपको theories पता होती है तो आप उनको manage कर सकते हो इनको आप क्या बुल सकते हो compare कर सकते हो फिर origin of basic life में Okay यहां पर ठीक है बहुत जादा questions मैं नहीं कहूंगी कि इतना आज की rate में बहुत जादा है बट आप easily याद कर सकते हैं याद करने के लिए आप से यह बहुत ही easy वाला portion है origin of cell and unicellular evolution या यह क्योंकि हम बच्पन से पढ़ रहे है Paleontology की बात करें ही बड़ा important है evolutionary time scale यहां से question आता ही आता है यह 100% आप पढ़के जाहिए बहुत important है evolutionary time scale, origin of unicellular, multicellular organism major groups of plant and animal, primate evolution यह सब important है यहां पर फिर हम आगे molecular evolution पर जब हम molecular evolution पर आए है तो यहां पर आजाता है आपका neutral evolution का concept molecular divergence, molecular clock, phylogeny यह बहुत important है so this is also very important यहां से questions बनते है population genetics से Hardy-Winberg वाल equations आते हैं बहुत important है ठीक है यह पूरी ही unit important है आपके लिए यह वाला portion तो मैं अभी आपके लिए brain behavior and evolution में भी है but I will suggest कि आप part B, part C, part D, part E यह 4 portion अगर आप इसके धंसे करके जाते हैं तो आप evolution को काफियत तक cover कर लेते हैं फिर अगर हम बात करते हैं applied biology की तो applied biology में topics तो बहुत सारे हैं लेकिन जहांसे questions बनते हैं जादा तर वह आपके transgenic animal plant से आ जाते हैं मैं बोलू आपसे पढ़ना है I will suggest only this thing only Immunological principles के application है वह तो I will suggest this topic vaccines Transgenic यह पूरा portion है इसके अलावा आपका मैं करूंगी breeding in plant मितलब basically marker assistance selection बहुत ज्यादा मैं इसको number नहीं रहती हो इस unit में मुझे ऐसा लगता है कि दूसरी units के साथ applied form में आता है तो बहुत ज्यादा इस पर time ना लगाएं जितना भी लगा सकते हैं दूसरी units पर इसके बजाए time लगाएं सबस्यादा lengthy unit आप कह सकते हो methods in biology है जिसमें से आपके लिए यह वाला जो portion है ना यह सबसे important है इसको आप पूरा करके जाए recombinant DNA technology फिर इसके बाद इसमें देखें मैं आपको इसको भी एक number दूँगी कि आपका histochemical and immunotechnics this is also very important फिर हम बात करते हैं biophysical यह पूरा ही important है पहले वाला भी पूरा important है biophysical की अगर हम बात करें तो आज कल जो questions हैं जैसे वो आपके spectroscopy में पूछ लेते हैं spectroscopy में पूछ लेते हैं बहुत आज कल question demand में चल रहा है this is also important अब सारह ही कवर होगा है यह है भी important ठीक है यह important है और statistical measure की बात करते है statistical measure में भी questions आते हैं एक simple सा question अगर कुछ नहीं तो जितना हमने basic basic क्या होगा वो तो आप करी सकते हो उसके बाद आप आजाए आगे यहां पर अब हम आगे radio labeling techniques इस ही unit का पार्ट है मैंने का सबसे लंबी है radio labeling technique बहुत आसान है question अकसर आते हैं तो आप इसमें simple question होते हैं आप इसके question भी solve करिए I will suggest कि इसके आप previous year question solve करें इस unit के specialist part के तो आपको नहीं समझा जाएगा कि question आते क्या है तो वहां से आप इसके पढ़ सकते हैं कितना आता है Microscopy बहुत important है इसके अलावा अगर हम बात करें इसके अलावा अगर हम बात करें तो PET MRI से भी questions बनते हैं फील्ड में फील्ड की बात करते हैं population density of animal engine and remote sensing remote sensing remote observation से बहुत questions आने लग गया है habitat करें characterization की बात कर सकते हैं तो बहुत जादा नहीं बट मैं इतना बात कहूंगी यह कर लो यह कर लो इसमें इतना इतना portion है जो कि मैं आभी CSIR के लिए आप से कह सकते हूं कि इतनी चीज़ें आप कर लीजे मैं कोई unit skip करने को नहीं कह रही हूं भले आप कम पढ़िए I will suggest only some key points आपके लिए क्या है एक key point सबसे बड़ा आपके लिए यह है कि do not skip any unit आप कोई भी unit skip ना करें कोई skip नहीं करेंगे कम से कम 60 से शुरू करके 80% तक आप सभी unit का पढ़िए कुछ unit जो आपको skip करने हैं उनको यह समझे जिनको आप skip करना चाहते हैं उसका भी कम से कम 10% पढ़के जाओ कम से कम 10% जैसे अगर 10 portions हैं तो उसका कम से कम 1 portion तो कम 1 के बराबर तो करके जाओ तब आप मानते हो कि हाँ भी हम एक diverse तरीके से काम कर सकने हैं अब आप वहाँ confusion हो जाओगे कि हाँ यह तो replication के उसमें था termination में या transcription के termination में था So like row factor आ गया तो वहाँ confusion हो जाती है कई बार होती है कई बार नहीं होती है सही से concept clear है तो नहीं भी होगी बट फिर भी आपके लिए एक ही suggestion है कि आप अगर बहुत जादा चीज़ें आ रहे हैं तो उन बहुत जादा चीज़ों में आप कम से कम जितना diverse चलेंगे उतना आपके लिए बहतर होगा क्योंकि दो तरीके से study की जाती है या तो आप दो तरीके से कर सकते रहें या तो आप यह कहें कि भई हम Everest की चोटी पे पहुंच गये या तो आप से यह कहा जा रहे है कि आप Everest की चोटी पे पहुंच गये या आप से कहा जा रहे है आपने छोटे छोटे बहुत सारे पहार पार कर लिए दो अलग-अलग चीज़ें दोनों का अलग-अलग महत्व है अगर आप चोटे-चोटे बहुत सारे पहाड़ पार्ट कर लिये हैं तब भी आपका स्टैमिना बढ़ गया है तब भी आपने कुछ अचीव किया है और अगर आप एक पहाड़ की चोटी पे चड़े हैं लेकिन आपने उसको फते कर लिया है तब भी आपने कुछ इंपोर्टन अचीव किया है अपने लाइफ में बट यहां पर मैं कहूंगी आपसे यह चोटे-चोटे पहाड़े वह आपकी एक से लेके तेरा तक यूनित है आप इनके थोड़े-थोड़े पोर्शन जादा कर ले तो क्या होगा कि एक और तेरा के जो चीजें जो प्वेस्शन्स यहां मिल आते हैं वो प्वेस्शन्स आप अराम से कर पाऊगे अगर माल लीचे आपने केवल तेरा यूनित ही ढग से कर लगिए वट वन आपने पड़ी नहीं कर पाऊगे तो केवल या तो अवरेस्ट है या कुछ नहीं वैसा नहीं होना चाहिए आपको छोटे चोटे बहुत सारी चीज़े करनी है तब ही आप क्यूंकि पैटर्न चेंज हो रहा है रहा है को रिलेशन में आते हैं इंटर लिंक्ट क्वेशन्स आते हैं तो अगर एक चीज नहीं पता तो दूसरा नहीं कर पा होगे जै कॉम्बिनेशन क्या होता है यूनिट 3 का भी पार्ट है और यूनिट 8 का भी पार्ट है अब दोनों का अगर नौलेज है तब तो आप अच्छा गर्पा होगे अदर्वाइस दिक्कत होगी ठीक है चलिए इसी के साथ रहें कि सूमच मिलते है अगले वीडियो में और प्ली झarf लू बली खार्ट है अधियो मोर्फा बैज रहें कटी अवीर पार्ट है ऌगलेट रहें का भी आप और शोग अगरदीर